देखिए, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में जिन किसान भाइयों की अभी तक लैंड सीडिंग स्टेटस में नो लिखा रहा है, वह किसान अभी भी लैंड सीडिंग यस करवा सकते हैं। अभी भी उनके पास मौका है। अगली किस्त बहुत ही जल्द आने वाली है। उससे पहले अगर आप लैंड सीडिंग करवाना चाहते हैं या फिर आपने करवा लिया है तो वो अपडेट कब तक होगा, कब तक यस हो जाएगा, चलिए इसी बारे में आपको इस वीडियो में बताता हूँ। लैंड सीडिंग आप अभी भी अगर आपने नहीं करवाया है तो वो किस तरह से करवा सकते हो, तो इसके लिए मैंने आपको पूरा तरीका और आर्टिकल में मैंने बता दिया है। आपको गूगल में जाकर सिर्फ सर्च करना है PM Kisan land seeding my info. यहाँ पर हमने एक एप्लीकेशन फॉर्म भी दे रखा है। जैसे आप PM Kisan land seeding my info search करोगे तो हमारी Mahi info की वेबसाइट पर हमने सारी जानकारी दे रखी है, फॉर्म भी दे रखा है। मात्र आप पाँच साधनों में करवा सकते हो। तो इस पर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। अब यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको एडवर्टाइजमेंट दिखाई देंगी, तो नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर हमने लैंड सीडिंग यस करवाने का पूरा तरीका बताया है। लेकिन आपको लैंड सीडिंग किस तरह से करवाना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, आप नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर हमने डॉक्यूमेंट का भी बता रखा है। डॉक्यूमेंट में आपको बैंक डिटेल, आधार कार्ड की कॉपी और खतौनी यानी जमाबंदी की कॉपी और pm kisan का स्टेटस, ये डॉक्यूमेंट लगेंगे। और आपको ये फॉर्म भी दे रखा है, यहाँ पर आपको ये डाउनलोड कर लेना है। इस फॉर्म में हमने अच्छी तरह से लिख रखा है कि मैं pm kisan का लाभार्थी किसान हूँ, पहले पैसा मिल रहा था, अब लैंड सीडिंग की वजह से पैसा मिलना बंद हो चुका है, आप मेरी लैंड सीडिंग कर दीजिए। अब यहाँ पर इस फॉर्म को डाउनलोड करने के बाद, इस एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करने, प्रिंट करने, उसके बाद यहाँ पर इसको भरना भी है, डेट डालनी है, नाम पता वगैरह डालना है, आधार नंबर और बैंक खाता संख्या डालनी है और ये प्रिंट करके आपको अपने लेखपाल के पास ले जाना है। और साथ में आपको आधार कार्ड, खतौनी, जमाबंदी वगैरह भी ले जानी है। लेखपाल आपके ब्लॉक में बैठते हैं, ब्लॉक यानी आप अपने तहसील में जाकर है वो ये लैंड सीडिंग यस करवा सकते हो। आपके लेखपाल पटवारी जो ज़मीन का विवरण देखते हैं उन्हीं के पास आपको जाना है और वो आपकी ज़मीन pm kisan में वेरीफाई कर देंगे। वेरीफाई का मतलब है कि अब सरकार ने pm kisan योजना में एक नया नियम निकाला है। अब जिस किसान का नाम pm kisan के फॉर्म में, आधार कार्ड में और ज़मीन में सेम होगा उन्हीं को पैसा मिलेगा। अगर किसान का फॉर्म में, आधार कार्ड में कोई और नेम है, ज़मीन में कोई और नेम है, तो उस किसान को पैसा नहीं मिल पाएगा। कुछ किसानों को यही प्रॉब्लम है, ज़मीन तो नेम है लेकिन नाम मैच नहीं कर रहा है। उस स्थिति में किसान का नाम है वो काट दिया गया है, लैंड सीडिंग नो कर दी गई है। तो वो किसान अपने लेखपाल से मिलकर ज़मीन वेरीफाई करवाएं pm kisan योजना में। अब ज़मीन वेरीफाई करवा लोगे तब आपका pm kisan योजना का पैसा फिर से चालू हो जाएगा, अन्यथा आपको pm kisan योजना का पैसा नहीं मिल पाएगा। तो आपको वेरीफाई करवाने के लिए हमने जो फॉर्म दे रखा है और दस्तावेज दे रखी हैं वो अपने लेखपाल के पास ले जाएं और लेखपाल से वेरीफाई करवाएं। लेखपाल पाँच से सात दिनों में वेरीफाई कर देगा। अब कुछ किसानों का सवाल है कि हम वेरीफाई करवा लेते हैं तो उसके बाद कितना समय लगेगा। तो उसके बाद आपका पाँच से सात दिनों में लैंड सीडिंग तो ये हो जाएगा, लेकिन वो स्टेटस में आपका नो दिखा रहा है तो उसमें अपडेट होने में आपको लग सकता है दस से पंद्रह दिन भी लग सकते हैं या फिर आपको महीना भर भी लग सकता है, क्योंकि सरकार के जो अधिकारी हैं वो स्टेटस अपडेट करने में कुछ समय लगा देते हैं। क्योंकि स्टेटस अपडेट तो बहुत दिनों से होता है, पाँच सात दिनों में, दस से पंद्रह दिनों में भी हो सकता है। इसलिए आपको स्टेटस अपडेट होने का इंतजार करना है। बाकी आपका लैंड सीडिंग पाँच से सात दिनों में हो जाएगा इस प्रोसेस के माध्यम से।
और लैंड सीडिंग का स्टेटस आपको pm kisan के बेनिफिशियरी स्टेटस में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। लैंड सीडिंग जिनका नो लिखा है वो जल्दी जल्दी अगले किस्त मिलने से पहले यस करवाएं। उम्मीद करता हूँ जानकारी जरूर अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव होता है तो आप टेलीग्राम पर स्टेटस भेज सकते हो, हम वीडियो बनाकर आपको जवाब देंगे। धन्यवाद।